रोजाना सुबह उठकर करें ये पांच काम महालक्ष्मी आएगे आपके द्वार अपनी घर में तुल्शी का पोद़ जरूर लगाएं और सुबह इस नान करके जल जरूर चड़ाएं तुल्शी के पोदे में साक्षाथ महालक्ष्मी का वास होता है इसलिए तुल्सी के पोदे को जल चड़ाने से घर में सुक्षम्रद्धी आती है तुल्सी में जल चड़ाते समय भगवान, मिश्णु, कामंद, ओम, नमो, भगवते, वासुदेवाई का जाब भी करना चाहिए इससे मालक्षमी के सासा स्री हरी की किरपा भी बनी रहती है सुबह से समय इस्टान करने के बाद तामी के लोटे में जल भग कर थोड़ा सा सिंदूर, फूल डालकर उक्ते हुवे सूर्य को अरपित जरूर करें इससे मालक्षमी परशन होती है, साथ ही आप हमेशा स्वास्तो निरोग रहते हैं सुबह के समय घर की साफसफाई करके मुख्य दुआर में घी का दीपक जलाना चाहिए दीपक में सभी देवी देवताओं का वास होता है, ऐसा करने से आपको हर विबदा से चुटकारा मिलेगा इसके साथ मालक्षमी का आगमन होता है, जिससे घर में सुक समरद्धी बनी रहती है इतना ही नहीं दीपक जलाने के घर के वास्तु दोसों से चुटकारा मिलता है रोजाना पूजा करने के बाद तिलक जरूर लगाना चाहिए सास्त्रों में इसे बहुत सुब मना जाता है इससे आपको सांती शुकून मिलने के साथ मालक्ष्मी बिरसन होती है इसलिए रोजाना चंदन का तिलक लगाए वास्तु दोसों से चुटकारा पाने के लिए रोजाना सुबह के समय पूरे घर में नमक के पानी का पोचा जरूर लगाना चाहिए ऐसा करने से मालक्ष्मी की किर्पा आप पर हमेशा पनी रहती है